नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर एक बहुत बढ़िया अपडेट मैं आपके सामने लेकर आया हूँ। यहाँ पे जितने भी लॉ ग्रेजुएट्स हैं वो एप्लीकेबल अपना फॉर्म ये भर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो है कुछ एक्सपीरियंस भी मांगा हुआ है, इसीलिए लिमिटेड लोग यहाँ पर अपना एलिजिबल है फॉर्म को भरने के लिए। यहाँ पे आपको सैलरी मिलेगी सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ से लेके यहाँ पे दो लाख आठ हज़ार सात सौ रुपये तक आपकी सैलरी जाएगी। ये डिपेंड करता है कि आपके पास एक्सपीरियंस कितना है और आपके पास वर्क एक्सपीरियंस कितना है, ये डिपेंड करता है, उसके बेसिस पे आपकी सैलरी यहाँ पे डिसाइड करी जाएगी। साथ में आपका जो टेस्ट का सिलेक्शन प्रोसीजर है उसके ऊपर भी डिपेंड करेगा कि आपको सैलरी जो है कितने रुपए की दी जाएगी। दूसरी बात, अगर आप लोग एलिजिबल नहीं हो, आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, तो आपको मैं ये नॉलेज के लिए ये वीडियो देखना बहुत जरूरी है कि इन फ्यूचर आपके दिमाग में एक बात क्लियर रहे कौन कौन से डिपार्टमेंट्स में मैं एज अ लॉयर के तौर पे, एडवोकेट के तौर पे अपना एलिजिबल हूं और कहां कहां पे इन फ्यूचर मैं अपना जॉब के लिए अप्लाई कर सकता हूं, सरकारी नौकरी पाने के लिए सबसे बेस्ट याद रखिएगा। तो ये जो लोग एलिजिबल है बहुत बढ़िया बात है, जो लोग एलिजिबल नहीं है तो उन लोगों को मैं रिकमेंड करूंगा आप देखना जरूर, एक डिटेल्ड आपके माइंड में क्लियरेंस होना बहुत जरूरी है। यहाँ पे बात करते हैं अनरिजर्व कैटेगरी के लिए फाइव पोस्ट हैं और एक ओबीसी के लिए है, टोटल छह पोस्ट यहाँ पे देखने को मिलेंगी। BSF, जिसको आपको फुल फॉर्म पता होगा ना कि Border Security Forces, यहाँ पे इसके अंदर डायरेक्ट आपका जो है सिलेक्शन होगा, बट यहाँ पे आपको एग्जाम देना पड़ेगा और जो एलिजिबिलिटी है जो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा वो आपको ध्यान से समझनी पड़ेगी। बहुत लिमिटेड पोस्ट है और अपने आप में ये बहुत ही ज़्यादा क्रीम्ड ये पोस्ट आती है। अगर आपके यहाँ पे सिलेक्शन होता है बहुत ज़्यादा ब्लेस्ड माने जाओगे। यहाँ पे वही आपके पास नेशनल सिटीजन ऑफ इंडिया जो होगा वही केवल एप्लीकेबल होगा और आपकी दो शादियां नहीं होनी चाहिए। एक शादी है कोई दिक्कत नहीं है, एक से ज़्यादा अगर आपने शादी कर रखी है, कॉन्ट्रैक्ट कर रखा है कि भैया मैं चलो एक शादी मैंने कर रखी है दूसरी फिर मैं करने वाला हूँ या कर चुके हो, वो लोग एलिजिबल नहीं है। क्लियर तौर पे डिस्क्वालिफिकेशन में थर्ड पॉइंट मैंने बता रखा है। फोर्थ पॉइंट की बात करें एज लिमिट, तो आपकी जो एज लिमिट है वो 40 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और यहाँ पे जो है आपसे एक्सपीरियंस मांगा गया है, उसके बारे में हम बात करेंगे। और यहाँ पे बोला हुआ है कि अगर आप गवर्नमेंट सर्वेंट हो तो आपको पाँच साल का रिलैक्सेशन मिल जाएगा। यानी अगर आप 45 साल की उम्र में आ चुके हो और उसके उस टाइम पे जो यहाँ पे एलिजिबिलिटी मांगी गई है, जो एक्सपीरियंस मांगा गया है, तब आपको मिलता है, तो वो लोग भी एलिजिबल होंगे, याद रखिएगा। और इसके अंदर मुद्दे वाली बात करी जाए तो अगर आप शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब्स में आते हो तो पाँच सालों तक आपको रिलैक्सेशन है, अदर बैकवर्ड क्लास में तीन साल का। और अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय हो तो अनरिजर्व वालों को पाँच, ओबीसी वालों को आठ, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स वालों को दस, यानी कि पचास साल तक की उम्र में भी आप एलिजिबल आते हो। अगर आप शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स हो तो आप फॉर्म भर सकते हो। ये अपना एक्सटेंशन दे रखा है जो अपने आप में बढ़िया बात है। और आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है, जो 40 साल आपके कैलकुलेट होंगे वो कहां से होंगे, दसवीं की मार्कशीट जो होगी ना, उसमें जो आपकी डेट ऑफ बर्थ लिखी होगी उससे जब ये एप्लीकेशन का क्लोजिंग डेट होगी तब तक माना जाएगा कि हाँ आपकी डेट एक्चुअल में एज क्या है। अब इसकी एक्चुअल में फाइनल डेट मैं बता देता हूँ, 12 जून 2023 को आपकी लास्ट डेट है अपना फॉर्म भरने के लिए।
और यहाँ पे मुद्दे वाली बात हम समझ लेते हैं। यहाँ यहाँ पे आपके पास लॉ की डिग्री होनी चाहिए तो और साथ में आपका सात सालों का सेवन ईयर्स का आपके पास एज एन एडवोकेट का एक्सपीरियंस होना चाहिए। लेकिन अगर आपके पास मास्टर की डिग्री है, उसमें आपके पास पाँच साल का मिनिमम एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। अगर ये है तो आप लोग फॉर्म भर सकते हो। डिजायरेबल के अंदर बोला गया है कि अगर आपके पास दो सालों का आर्म फोर्सेस के रिगार्डिंग जो स्पेशल हमारे लॉज होते हैं ना, उसमें अगर आपने केसेस डील करे हुए हैं तो बहुत बढ़िया बात रहेगी। बट ये भी हमारी डिजायरेबल तब काम आती है जब कोई अपना एग्ज़ाम ना हो। यहाँ तो पूरा पूरा एग्ज़ाम है। अगर आपके पास ये जो लॉ की डिग्री सात साल या मास्टर्स की डिग्री इन लॉ पाँच साल, ये करने के बाद अगर आपका जो रिटर्न टेस्ट होगा और जो फ़िज़िकल टेस्ट होगा, उसमें आप जब अपना कॉम्पिटेंट तरीके से अपना क्लियर कर लेते हो, बहुत ईजिली आपका जो है बहुत अच्छी सैलरी मतलब एक लाख रुपए, डेढ़ लाख रुपए की कम कम से कम आपकी सैलरी तो ईजिली लगेगी और जो अलाउंसेस मिलेंगे वो अलग है, याद रखना। फ़िज़िकल टेस्ट में आपको अपना एक चीज़ ध्यान रखनी है, अगर आप मेन हो तो हाइट आपकी मिनिमम 165 सेंटीमीटर तक होनी चाहिए और वुमेन की 157 सेंटीमीटर तक होनी चाहिए। चेस्ट की बात करें तो जो मेन होगा अनएक्सपेंडेड, उसकी एक्चुअल में 81 सेंटीमीटर तक जो वो नापते हैं ना, तो वहाँ तक आपकी जो है अनएक्सपेंडेड होनी चाहिए। लेकिन जब एक्सपेंड करी जाए तो 86 सेंटीमीटर तक आपकी एक्सपेंड करने के बाद सेंटीमीटर मिनिमम होना चाहिए और वुमेन्स के लिए एप्लीकेबल नहीं है। वेट की बात करी जाए, मिनिमम मेन का 50 केजी वेट होना चाहिए और वुमेन का मिनिमम 46 केजी वेट होना चाहिए। बाकी डिपेंड करता है हाइट के ऊपर कि वुमेन की हाइट कितनी है। मिनिमम 157 सेंटीमीटर वुमेन की हाइट होनी चाहिए। ये आँखों के बारे में बता रखा है इन्होंने। और आपका मेडिकल टेस्ट भी होगा प्रॉपर, याद रखिएगा, ऐसा नहीं है। और टैटू की बात करी जाए, अगर आपके कोई भी बॉडी पार्ट पे कोई भी अपने धर्म का टैटू बनवा रखा है, अपने नाम का टैटू बनवा रखा है, कोई दिक्कत नहीं है, वो अलाउड है, आप बनवा सकते हो, आप एलिजिबल हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है। टैटू के अंदर ये बात भी हमने क्लियर कर ली है। एंड इसके अंदर अब मुद्दे वाली बात आती है कि सिलेक्शन प्रोसीजर, यहाँ पे आपका ना मैं बता रहा हूँ, आपका एमसीक्यू एमसीक्यू का भी पेपर होगा और आपका रिटर्न का भी पेपर होगा। एमसीक्यू आपका दो तरह से होगा। सबसे पहली बात, आपका पहले 100 नंबर का ये एमसीक्यू पेपर होगा जिसमें आपके जनरल इंटेलिजेंस के क्वेश्चन पूछे जाएँगे। उसके अंदर क्या आएगा, एप्टीट्यूड, रीजनिंग, डाटा एनालिसिस, 25 क्वेश्चन होंगे, 25 मार्क्स के होंगे और दो घंटे का पेपर होगा हर कोई जो ये लिखा है ना। और जनरल अवेयरनेस का एंड जनरल नॉलेज का 25 क्वेश्चन होंगे, 25 मार्क्स के। जनरल इंग्लिश 50 क्वेश्चन होंगे, 50 मार्क्स के। ये हो गया आपका पहला पेपर। उसके बाद आपका आ जाता है प्रोफेशनल पेपर जो कि टोटल 200 मार्क्स का होगा। 200 मार्क्स को डिवाइड करा हुआ है उन्होंने अलग अलग मार्क्स के क्राइटेरिया में, 90 marks, 50 marks and 60 marks. तो सबसे पहली बात प्रोफेशनल सब्जेक्ट होगा ऑब्जेक्टिव यानी कि एमसीक्यू वाला, जिसमें 60 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे 90 मार्क्स के अंदर। और प्रोफेशनल सब्जेक्ट आपका रिटर्न यानी कि सब्जेक्टिव वाला रहेगा। हम लॉ कर रहे हैं तो यार लॉ के सब्जेक्ट से तो आएँगे, वही बताऊँगा सिलेबस। तो उसके अंदर आपके 10 क्वेश्चन मिनिमम मीडियम लेवल के होंगे 50 नंबर के, चार क्वेश्चन हाई लेवल के होंगे 15 मार्क ईच साठ नंबर के।
ये आपका हो गया पूरा का पूरा टेस्ट का अपना जो सिलेक्शन के लिए आपके सबसे ज़्यादा जोरदार वाली चीज़ रहेगी। इसके बाद हम सिलेबस की बात करें तो constitution, IPC, CrPC, CPC, evidence, prevention of corruption and जो भी वुमेन के रिगार्डिंग होते हैं sexual harassment at work place and protect POCSO आ गया एंड आपका S T S C act आ गया एंड साइबर क्राइम वाला आ गया and passport act and narcotic drugs and psychotropic substance act आ गया, custom laws, arm laws, unlawful activity, administrative law, law of contract, limitation, arbitration, conciliation, law of motor vehicle, TPA, Hindu law, Muslim law and law of jurisprudence, RTI and right to fair compensation and trans, ये आपका यूपी जुडिशरी की बात करें उसमें भी आते हैं सारे ज़्यादातर सब्जेक्ट, ठीक है। तो मेरा मतलब यही है ना कि आप अगर इन फ्यूचर BSF के अंदर एज अ law officer के तौर पे अपॉइंट होना चाहते हो तो आपके दिमाग में क्लैरिटी रहनी चाहिए कि भाई इन सब्जेक्ट्स में मेरे को अपना गौर करना है, कभी भी चेंज नहीं होते, यही सब्जेक्ट्स रिपीटेड आते रहते हैं। और दूसरी बात, यहाँ इसकी वैकेंसी BSF की मोस्ट प्रोबेबली हर एक या डेढ़ साल के अंदर हमेशा देखने को मिलती ही मिलती है, तो याद रखना। अभी अप्लाई नहीं कर सकते, आने वाले टाइम में जब करोगे, जब एलिजिबल हो जाओगे तो इन चीज़ का याद रखना। और यहाँ पे जो है ना आपके वन थर्ड यानी कि 0.33 मार्क्स आपके डिडक्ट होंगे अगर आप कोई भी गलत जवाब देते हो आपका एमसीक्यू के जो भी पेपर है, बस याद रखिएगा। और मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी यानी जनरल वाले हो, ओबीसी वाले हो, ईडब्ल्यूएस वाले हो, तो मिनिमम 50% आपको हर पेपर में अपना स्कोर करना है पास होने के लिए। और अगर आप शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब्स वाले हो तो 45% आपको स्कोर करना पड़ेगा पास होने के लिए। ये बात हमारे यहाँ पे आ जाती है। एंड आपका सेकंड फेज में जो एग्जाम होगा, पहले तो आपका मेडिकल ये हो गया, इसके बाद फिर आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, जिसको फिजिकल टेस्ट की जो अभी हाइट हमने बोली है, जो चेस्ट हमने बोली है, जो वेट हमने बोला है, वो कैंडिडेट का है या नहीं है। जरा सी भी दिक्कत आई ना, सीधा बाहर कर दिया जाएगा, याद रखना मेरी बात को, ये बहुत स्ट्रिक्ट होते हैं इन चीज़ में। फिर थर्ड फेज में आपका इंटरव्यू होगा, पर्सनैलिटी टेस्ट, फिर इसके बाद आपका फाइनल मेरिट लिस्ट निकलेगी, डिटेल्ड एग्जामिने मेडिकल एग्जामिनेशन भी देखा जाएगा इंटरव्यू के तौर पे, फिर आपकी फाइनल मेरिट मेरिट लिस्ट निकलेगी, कौन कौन बच्चा सिलेक्टेड है। सिलेक्शन होने के बाद फिर आपको मैंने जो सैलरी स्टार्टिंग की वीडियो में बताई थी तो आपको दे दी जाएगी। चार सौ रुपये का एग्जामिनेशन फॉर्म फॉर्म होगा और 12 जून 2023 रात के 12 बजे से पहले पहले आप अप्लाई कर सकते हो, जितने भी लोग अपने एलिजिबल होंगे, ठीक है जी, याद रखिएगा। और रिक्रूटमेंट सेंटर्स आपको कहाँ का पेपर देने के लिए मौका दिया जाएगा, जालंधर में दे सकते हो, Delhi, Guwahati, Kolkata, Gandhinagar, BSF, AC, Tekanpur and Bengaluru. ये आपके एग्जामिनेशन के यहाँ पे रिक्रूटमेंट टेस्ट होंगे जहाँ आप अपना फ्रीली तौर पे एग्जामिनेशन अपना दे सकते हो, ठीक है। और याद रखना, अगर आपने झूठी अपनी बात बताई ना, झूठी फोटोग्राफ लगाई, झूठे शेड्यूल का schedule tribe, E W S, X Y Z जो भी डॉक्यूमेंट्स सर्टिफिकेट मांगा जाता है वो झूठा लगाया, तो जीवन भर तक के लिए आप लोगों को जो है डिबार्ड कर दिया जाएगा। जीवन भर तक आप कभी लाइफ में अप्लाई नहीं कर सकते होगे और आपके ऊपर जो कानूनी कार्रवाई होगी वो अलग होगी, जैसे साइबर क्राइम, IT act, झूठी फोटोग्राफ लगा रहे हो, डिजिटल सिग्नेचर झूठे लगा रहे हो, वगैरह वगैरह। तो इस चीज़ में बहुत स्ट्रिक्टली गौर करिएगा। इन चीज़ में भाई हर कोई सरकारी एग्जाम में ना बहुत ज़्यादा इसमें फोकस करा जाता है।
ठीक है? और जो भी कोई मिस मिस कंडक्ट पाया जाता है, जैसे कि आपको बोला गया है मोबाइल फ़ोन अंदर लेके नहीं जाना, आपकी जेब से मोबाइल फ़ोन, कोई पर्ची वगैरह निकलती है तो इसके बारे में बता रखा है, ठीक है? कोर्ट ऑफ द जुरिस्डिक्शन, जिस जगह पे आप पेपर दे रहे होगे उसी कोर्ट का जुरिस्डिक्शन लगेगा, सीधी बात है, ठीक है? और अप्लाई कैसे करना है, जैसे कि ये रहा, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा। इस लिंक पे जाके यहाँ पे आपको अपना नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी डाल के जनरेट ओटीपी करना है। फिर इसके बाद एड्रेस डिटेल में जाओगे, फिर अदर डिटेल्स में जाओगे। अभी इसलिए नहीं होगा क्योंकि मैंने अभी डिटेल्स भरी नहीं है, ये आप लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अदर डिटेल्स, फिर क्वालिफिकेशन डिटेल्स, वर्क एक्सपीरियंस, सात साल वाला आप वर्क एक्सपीरियंस अपना बताओगे या पाँच साल वाला अगर मास्टर्स की डिग्री है, ये यहाँ पे आ जाता है। सर्टिफिकेट एंड डॉक्यूमेंट जो इन्होंने मांगे हैं, क्राइटेरिया, फिर एट द एंड आपका फॉर्म भर जाएगा। चार सौ रुपये आपकी फीस लगेगी, याद रखिएगा। और अगर आपको जो कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह बोले ना, ये रहे certificate, form of caste certificate for schedule का शेड्यूल ट्राइब्स, ये सारी चीज़ें आपको खुद देखनी पड़ेगी, ये आप लोग किस चीज़ के लिए रिक्वायरमेंट है आपकी या नहीं है। That's it. इस वीडियो के अंदर जो मैंने आपको जानकारी दी है, मैं ये उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपके लिए बहुत फ्रूटफुल रही रही, रही होगी। उन लोगों के लिए जो लोग एलिजिबल हैं, उन लोगों के लिए भी जो लोग अभी एलिजिबल नहीं है लेकिन इन फ्यूचर कभी एलिजिबल होंगे ना, तो उनके दिमाग में एक बात क्लियर रहेगी, सिलेबस क्या है, कौन कौन से लॉज की मुझे तैयारी करनी है, कौन कौन से स्टेजेस ऑफ एग्जाम होते हैं bsf के अंदर अपना लॉ ऑफिसर अपॉइंट होने के लिए। तो इस बात पे गौर जरूर करिएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि आपके साथ साथ और लोगों को भी इस बारे में अवेयरनेस जरूर मिल पाए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद।